Welcome to Blackboard. आज के हम अपनी इस वीडियो में china के bomber Xian H-6 के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, रिसेंटली ये बहुत ही ज़्यादा चर्चा में था क्योंकि भारत और चीन के बीच जो लद्दाख सेक्टर में गतिरोध उत्पन्न हुआ था, उस समय चीन ने इस bomber को भारतीय सीमा के बिल्कुल नज़दीक खड़ा कर दिया था और इसे बड़े-बड़े एक्सपर्ट भारत के लिए एक थ्रेट की तरह देख रहे थे। तो आज इसके इंपॉर्टेंस के बारे में हम देखने वाले हैं। रोल strategic bomber है। जी हाँ, ये फाइटर एयरक्राफ्ट से बिल्कुल अलग होते हैं। रीज़न कि ये लंबे समय तक जो होता है हवा में रह सकते हैं और काफ़ी लंबी दूरी तक ये बम को कैरी कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा पेलोड ये कैरी कर सकते हैं एक साथ में। साथ ही कन्वेंशनल के साथ साथ जो न्यूक्लियर डेटरेंट है उनको भी ये अपने साथ कैरी कर सकते हैं। मतलब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस इनका होता है। ऑब्वियसली इसको china ने डेवलप किया है। Manufacturer Xian aircraft industries corporation है। इसकी फर्स्ट फ्लाइट 1959 में की गई थी, उन्नीस सौ उनसठ में, और इंट्रोडक्शन 1969 ठीक उसके 10 साल बाद किया गया था। इराक जो था इसको यूज़ कर रहा था, लेकिन 91 में उसने इसे रिटायर कर दिया और इजिप्ट भी इसको रिटायर अपने एयरफोर्स से कर चुका था, कर चुका है 2000 के आसपास में। स्टेटस इन सर्विस है, प्रोडक्शन में इसका भी चल रहा है। अगर हम प्राइमरी यूज़र की बात करते हैं तो PLA, people's liberation army, जो कि एयरफोर्स, नेवी जो china की है, ये यूज़ कर रही है। इजिप्शियन एयरफोर्स इसका यूज कर रही थी, 2000 ईस्वी में इन्होंने इसे रिटायर कर दिया था। इराकी एयरफोर्स भी इसका यूज कर चुकी है, हालांकि 91 के आसपास में उन्होंने इसे रिटायर कर दिया था। अगर नंबर्स बिल्ड की बात करते हैं तो अब तक लगभग 231 से ज़्यादा इसके नंबर्स अभी तक बनाए जा चुके हैं। वहीं इसके मैन्युफैक्चरिंग हिस्ट्री को देखिएगा तो जैसे कि आपको पता है china जो होता है ना, वो कॉपी करने में माहिर होता है। जी हाँ, तो इन्होंने इस bomber को, H six bomber को Russian bomber Tupolev T U sixteen को देख के कॉपी किया है। जी हाँ, और एक लाइसेंस्ड कॉपी है, ऐसा नहीं कि बस ऐसे इलीगल या रिवर्स इंजीनियरिंग से बना दिया गया है। इन्होंने प्रॉपर रसिया से लाइसेंस लिया और उनका जो टी यू सिक्सटीन bomber है उसको देख के बिल्कुल उसका एक कॉपी उन्होंने अपना तैयार कर लिया। हालांकि आधे से ज़्यादा जो चाइनीज़ वेपन्स होते हैं वो या तो लीगल रूप से या इलीगल रूप से रिवर्स इंजीनियरिंग के थ्रू ये रशियन वेपन्स के कॉपी ही करके बनाते हैं। इसके वेरिएंट बहुत सारे देखने को मिलेंगे क्योंकि इसका एक वेरिएंट ये एयरफोर्स के लिए डेवलप किया है, फिर ये नेवी के लिए भी कर चुके हैं, फिर आर्मी के लिए भी कर चुके हैं और लगभग ऐसा माना जाता है कि ये डेढ़ सौ से ज़्यादा ऐसे bomber का इस्तेमाल अभी कर रहे हैं। अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें क्रू होते हैं टोटल चार, लेंथ इसका लगभग लगभग पैंतीस मीटर के आसपास का है, विंग स्पैन थर्टी थ्री मीटर का है, हाइट इसका साढ़े दस मीटर के आसपास का है। वहीं अगर इसके वेट की बात करते हैं तो जो इसका एम्प्टी वेट है वो है सैंतीस हज़ार दो सौ kilogram, thirty seven thousand two hundred kilogram का एम्प्टी वेट है और मैक्सिमम टेक ऑफ वेट इसका नाइन्टी फाइव थाउजेंड किलोग्राम का है। मतलब जो रिमेनिंग ऑलमोस्ट सिक्सटी थाउजेंड किलोग्राम का वेट है, जिसमें फ्यूल के साथ साथ पेलोड भी आते हैं। मतलब समझ सकते हैं कि काफ़ी अच्छे मात्रा में हैवी अमाउंट में ये पेलोड को अपने साथ कैरी कर सकता है।
डबल इंजन का ये है जो कि इसको पावर देते हैं। स्पीड की बात करते हैं तो 1050 किलोमीटर प्रति घंटे की इसकी मैक्सिमम स्पीड है। क्रूज स्पीड सात सौ अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास की है। रेंज 6000 किलोमीटर बताया जाता है इसका, जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। कॉम्बैट रेंज भी इसका बहुत अच्छा है, 1800 किलोमीटर तक का है। जबकि इसका जो थ्रस्ट अपॉन वेट का जो रेशियो है वो है 0.24 का। मिसाइल्स का ध्यान रखिएगा, इसमें मिसाइल्स बहुत सारे टाइप के यूज़ करेगा, जैसे एंटीशिप मिसाइल्स आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। ये लगातार चार पांच ऐसे मिसाइल्स देखने को मिल रहे हैं जो एंटीशिप मिसाइल्स है, जिसका इस्तेमाल इस वर्जन में जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं इसमें यूज किया गया है। वहीं इसमें डिफरेंट टाइप के गाइडेड बॉम्ब्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं। आप समझ सकते हैं कि इतने सारे स्पेसिफिकेशंस वाले अगर कोई बॉम्बर china हमारे नज़दीक खड़ा कर देता है तो हमारे लिए टेंशन होगा, क्योंकि इंडिया के पास कोई भी ऐसा डेडिकेटेड बॉम्बर अभी तक नहीं है। कुछ न्यूज़ आ रही थी कि हम रसिया से ख़रीदने वाले हैं, लेकिन वो फ्यूचरिस्टिक है, पता नहीं हम खरीदेंगे या नहीं खरीदेंगे, क्या प्लान हमारे, कुछ कह नहीं सकते हैं। वैसे इंडिया अपने इस बॉम्बिंग मिशंस के लिए ना मिराज 2000 का यूज़ करता है ज़्यादातर, लेकिन वो कभी भी एक जो बॉम्बर होता है उसके इक्विवेलेंट नहीं हो सकता है। I hope आपको सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching, thank you very much.